हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए एक बिल्कुल अमेजिंग सी और नई वाली रेसिपी। मतलब नई है, यूट्यूब पे फर्स्ट टाइम इंडिया में आप बोल सकते हैं। मतलब विदेशी खाना को मैंने एक देसी रूप दिया है और इतना टेस्टी रूप दिया है कि अगर आपने एक बार खा लिया ना, देन सीरियसली आप इसके बहुत बड़े फ़ैन होने वाले हैं। बच्चों की तो बहुत ज़्यादा फेवरेट है। आने वाली holi हो या फिर रमज़ान, इसके लिए बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ जो आप लोगों का दिल जीत लेगा। तो वीडियो में प्लीज़ एंड तक बने रहेंगे। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक ज़रूर करेंगे, सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे चैनल को अगर कोई नए देख रहे हैं तो। और चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो जी रेसिपी की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम एक डो लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने वन एंड हाफ कप मैदा लिया है और बिल्कुल फाइन वाली जो suji आती है ना वो मैंने आधा कप लिया है। यहाँ पर थ्री टेबल स्पून हमने डाला है ऑयल। उसके बाद यहाँ पर हम डालेंगे वन टेबल स्पून शुगर। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा इसके टेस्ट को इन्हांस करने के लिए one four teaspoon of salt. उसके बाद यहाँ पर सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है, मतलब मोइन लगा लेना है। ये देखिए ये इस तरह से बंध जाना चाहिए और अच्छे से टूट जाना चाहिए। तो मतलब ये हमारा अच्छे से मोइन लगा है। अब इसमें हमने डालना है हाफ कप दूध। तो पहले मैं यहाँ पर वन फोर्थ कप डाल रही हूँ और दूध हमेशा रूम टेम्परेचर का ही लेंगे, ठंडा भी नहीं होना चाहिए, गर्म भी नहीं होना चाहिए। तो देखिए मैं दूसरा वन फोर्थ कप डाल रही हूँ, मतलब मैंने टोटल वन हाफ कप का दूध यहाँ पर ऐड किया, अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसका हमने एक डो लगा लेना है, मतलब सेमी सॉफ्ट डो लगाना है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं लगाना है, ठीक है। तो इस तरह से देखिए हमने डो लगा लिया है, थोड़ा सा मतलब सेमी सॉफ्ट लगाया है ताकि अभी suji हमारी फूलेगी ना तो ये हमें हार्ड डो चाहिए, तो ये हार्ड हो जाएगा suji फूलने के बाद में। तो इसे ढक करके रेस्ट पे रखते हैं आधे घंटे के लिए। अब यहाँ पर हमने इसकी एक फिलिंग बनानी है। तो मैंने यहाँ पर लिया है आ, कुछ मेवे। तो यहाँ पर सारे आपको स्क्रीन में लिखे हुए मिल जाएंगे। तो मैंने यहाँ पर काजू, बादाम और पिस्ते लिए हैं, ठीक है। क्या कितना लिया है आपको स्क्रीन पर दिख जाएगा। उसके बाद हाफ कप मैंने डेसिकेटेड कोकोनट लिया है और ग्राइंड करके इस तरह से हमने इसका एक बिल्कुल फाइन सा पाउडर बना लिया है। अभी फ़िलहाल इसे साइड पर रखते हैं। अब यहाँ पर पैन में हमने लिया है वन एंड हाफ टेबल स्पून घी। घी को अच्छे से गर्म होने देंगे। फिर लेंगे 200 ग्राम मावा, khoya जिसे बोलते हैं। देखिए आप इसे ग्रेट करके भी ले सकते हैं, लेकिन ये khoya बहुत ज़्यादा सॉफ्ट थे ना, तो मैंने ऐसे ही ले लिए। अब इसे थोड़ा सा मैश कर लिया है। अब इसमें डाल देंगे ये पाउडर जिसमें हमने बनाया था। उसके बाद इलायची का पाउडर वन टीस्पून और फोर टेबल स्पून मैंने शुगर लिया है। अब सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स करना है और यहाँ पर टू टेबल स्पून मैंने दूध भी डाला है। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे, लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे पकाएंगे जब तक कि ये दू-, सारा दूध का जो मॉइस्चर है ना ड्राई नहीं हो जाता और ये इस तरह से पैन को छोड़ने नहीं लगता, ठीक है। तो ये हमारा फिलिंग बनकर रेडी है। तो मैंने गैस को बंद कर दिया है। इसे एक प्लेट में निकाल करके ठंडा होने के लिए साइड पर रखते हैं।
अब यहाँ पर देखिए ये हमारे डो को रेस्ट होते होते आधे घंटे हो गए हैं। अब इसे एक बार फिर से अच्छे से मल लेंगे, थोड़ा सा गूँथ लेंगे। तो ये हमारा डो रेडी है। देखिए ये कैसा हार्ड सा हो गया ना सूजी फूलने के बाद में, तो ऐसा ही हमें चाहिए। तो अब चलिए इसके जो फिलिंग है ना, जो हमने ठंडा करने के लिए रखा था, ये ठंडा हो गया है। तो बस थोड़ा थोड़ा फिलिंग हमने लेना है इस तरह से और इसको हमने एक टिक्की का शेप देना है, बिल्कुल पतला सा। तो यहाँ पर मैंने लगभग बारह से पंद्रह ग्राम का एक पेड़ा लिया था और इसे इस तरह से छोटे साइज़ में कट कर लिया है। तो ये देखिए ये ये वाली कुकी कटर लिया है मैंने इस साइज़ की और इससे जस्ट थोड़ा सा हमने छोटा ही चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से देखिए इसकी टिक्की हम बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारा बना लिया है। देखिए मैं आपको इसकी थिकनेस दिखा रही हूँ कि मैंने कितना मोटा रखा है। तो आपने इसी तरह से बना बना करके पहले सारा रेडी करके रख लेना है। तो ये हो गया, साइड पे रखते हैं। अब यहाँ पर जो डो था उसके हमने इस तरह से बड़ा सा पेड़ा बना लेना है। सूखे मैदे में इसे हम डस्ट कर लेंगे और फिर इसे हम एक रोटी बड़ा सा बेल लेंगे। हाँ जी, तो यहाँ देखिए ये मैंने इसकी रोटी बेल ली है और थोड़ा सा मोटा रखा है, जैसे हम पराठे वगैरह बेलते हैं ना, उतना ही हमने इसकी मोटाई चाहिए। तो अब ये कुकी कटर के मदद से हमने इसके राउंड राउंड इस तरह से कट कर लेने हैं। तो यहाँ पर मेरे शेप वाले थे, आप चाहे तो कोई कटोरी वगैरह जो होते हैं ना घर में स्टील वाली, उससे भी आप इस तरह से कट कर सकते हैं, ठीक है। बस आपको डिज़ाइन ही नहीं आएगी इस तरह से। तो देखिए इसकी मोटाई मैंने आपको दिखा दी है। अब जो हमने टिक्की बनाई थी ना ये मावा वाली मिक्सचर की, तो इस तरह से हर एक एक टिक्की को हमने इसके ऊपर इस तरह से लगा लेना है और हर एक के ऊपर हमने ये मैदे का दूसरा पार्ट जो है ये हम इसके ऊपर इस तरह से लगा करके इसे हल्का सा प्रेस करते जाएंगे। तो देखिए मैं इसे अच्छे से प्रेस कर रही हूँ ताकि ये अच्छे से एक दूसरे में चिपक से जाए। तो ये हो गया, एक हम उठाएंगे और फिर से हम इसे इस तरह से थोड़ा सा प्रेस करेंगे ताकि ये अच्छे से थोड़ा सा चिपक से जाए। तो ये हो गया हमारे। अब चलिए इसके ऊपर डिज़ाइनिंग करने की बारी आती है। तो ये जो ट्वीज़र होता है ना जिससे हम आईब्रो प्लग करते हैं, तो ये वाले मैंने ट्वीज़र लिए हैं, पर वो वाला नहीं लेंगे जिसे आपने यूज़ किया आईब्रो प्लग करने के लिए। ये मैं नया रखती हूँ हमेशा अपने फ्रिज में, आ, मुझे कभी भी कुछ भी इस तरह से किचन में काम होता है ना तो मैं यूज़ करती हूँ। तो इस तरह से देखिए इसके ऊपर बस इस तरह से डिज़ाइनिंग करनी है और इतना प्यारा खूबसूरत सुंदर सा पैटर्न बनकर निकलता है ना ये कि सीरियसली कोई भी देखेगा तो बिल्कुल यूनिक लगेगा उसे और ये बहुत प्यारा लगता है। ये करने के बाद में थंब प्रेस इस तरह से कर देंगे, मतलब कोई फिंगर से इस तरह से प्रेस कर लेंगे थोड़ा सा और उसके ऊपर हल्के से पानी लगा लेंगे ताकि ये जब हम इस तरह से मोड़ेंगे ना, इसे एक पेटल का एक लीफ का मैं शेप दे रही हूँ, तो इस तरह से ये अच्छे से चिपक जाएंगे। अब बादाम को भी मैंने एक आलमंड को लेके पानी में डुबो लिया था और इसे इस तरह से बीच में डाल करके अच्छे से प्रेस कर देंगे तो ये हमारा अच्छे से स्टिक हो जाएगा, निकलेगा नहीं। चलिए एक और आपको करके दिखा देते हैं ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए।
तो बस आपने देखा इसे बनाना कितना आसान था और कितना खूबसूरत सा पैटर्न हमारा बनकर निकला है। तो बस इसी तरह से मैंने यहाँ पर सारे बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब यहाँ पर मैं आपको कुछ बेक करके दिखाऊंगी अवन में और कुछ बिना अवन के। तो यहाँ पर देखिए जो बेकिंग ट्रे होता है ना, उसके ऊपर मैंने थोड़ा सा बटर लगा लिया और ये सारे मैंने इस तरह से अच्छे से थोड़े थोड़े डिस्टेंस में मेंटेन करते हुए मैंने लगा लिए हैं। अब इसके ऊपर हम दूध से वॉश कर लेंगे, ब्रश वॉश कर लेंगे, ताकि ऊपर की जो कलरिंग है ना वो बहुत प्यारी आएगी। तो बस चलिए इसे बेक होने डालते हैं। तो मैंने ओटीजी को पहले से ही टोस्ट मोड पे 180 डिग्री सेल्सियस पे 5 मिनट के लिए प्री हीट कर लिया था। सेंटर रैक पे डालेंगे और यहाँ पर हम लगाएंगे 20 मिनट का टाइमर और इसे चलिए बेक होने देते हैं। अब जी बहुत सारे व्यूअर्स ऐसे होते हैं ना कि उनके पास ओटीजी ओवन नहीं होते हैं, तो उनके लिए ये चीज़ें। तो मैंने पॉट में मैंने नमक डाला, एक रैक डाला है वायर स्टैंड, उसके ऊपर देखिए एक प्लेट के ऊपर मैंने बटर अच्छे से लगा करके और सारे मैंने अपने ये वाले लगा लिए हैं और फिर इसके ऊपर लिड लगा करके इसे बेक होने देते हैं तकरीबन 20 मिनट के लिए। तो यहाँ पर देखिए ये हमारा जो ओटीजी वाला है ये हमारा परफेक्टली बेक होकर रेडी है। चलिए निकालते हैं और आपको दिखाते हैं कि कितना प्यारा और ख़ूबसूरत हुआ है ये। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है, अच्छे से ये बिल्कुल खस्ते की तरह हो गए हैं, तो बहुत अमेजिंग से बने हैं। और इधर देखिए ये हमारा विदाउट ओवन वाला भी मैं बीच में खोल के देख रही हूँ तो ऊपर कलर नहीं आया है, नीचे देखिए इस तरह से अच्छा कलर आया है, तो ऊपर में कलर नहीं आया। तो मैं सबको ना इस तरह से थोड़ा बैक साइड पे पलट दे रही हूँ ताकि उधर से भी थोड़ा कलर आ जाए और पाँच मिनट के लिए और थोड़ा इसे बेक होने देते हैं। अच्छा जी, जस्ट पाँच मिनट बाद ही ना यहाँ पर देखिए मैं इस तरह से पलट रही हूँ तो देखिए परफेक्ट कलर आ गया है हमारा, है ना। इस तरह से आपको अलट पलट करके देखना होगा और अपनी टाइमिंग को मेंटेन करना होगा। और सारे सबके मतलब फ्लेम अलग होते हैं ना गैस बर्नर के, और प्लस ओटीजी के भी टेम्परेचर अलग अलग होते हैं, अलग अलग ओटीजीज होते हैं, तो अपने अपने तरीके से आप देख लेंगे। तो देखिए कितना परफेक्टली बेक हुआ है हमारा, और ये हमारा विद ओवन वाला कितना परफेक्टली बेक हुआ है। दोनों के दोनों बहुत अच्छे बनते हैं, आपने एक बार ज़रूर से ट्राई करना है इस रेसिपी को। आप सीरियसली, मैं आपको बार बार बोल रही हूँ, आप बोलेंगे कि कितनी बार बोल रही है, लेकिन सीरियसली सीरियसली आप बहुत इसके फ़ैन हो जाएंगे। जितने लोगों को मैंने खिलाया ना, सब लोगों ने मेरी तारीफ़ करी है। आप भी एक बार बनाइएगा, फिर मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा है। और यहाँ पर देखिए ये हमारा बिल्कुल परफेक्टली बेक विद ओवन और विदाउट ओवन वाला रेडी है। देखिए यहाँ पर मैं आपको विदाउट ओवन वाला दिखा रही हूँ, कोई फ़र्क आपको दिख रहा है विद ओवन और विदाउट ओवन में? कुछ नहीं ना, बिल्कुल परफेक्टली बेक होता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। चलिए मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाती हूँ।
और यहाँ पर देखिए एक मैंने विद अवन एक विदाउट अवन वाला ले लिया है। देखिए लुक में तो बिल्कुल कोई कह ही नहीं सकता कि कुछ फ़र्क है, बिल्कुल हल्की सी बस कलरिंग की आपको डिफरेंस दिख रही होगी। क्रिस्प भी बहुत बने थे। चलिए आवाज़ सुनाती हूँ। चलिए तोड़ कर भी इसे बताते हैं आपको। तो देखा ना आपने कि ये कितने क्रिस्प, कितने खस्ते और कितने करारे बने हैं। ट्रस्ट में बहुत अच्छे बनते हैं, आपने एक बार ज़रूर ट्राई करना है। मैंने ये रेसिपी को बाहर किसी देश के रेसिपी में देखा था, चैनल में देखा था, और वो लोग इसमें अंडे वगैरह डाल करके कुछ अलग फीलिंग डाल करके बना रहे थे, लेकिन मैंने उसको सोचा कि मैं उसे इंडियन फॉर्म में कैसे ट्रांसफॉर्म कर सकती हूँ। और ये रेसिपी बनाने के बाद में ट्रस्ट में मुझे इतने अच्छे रिव्यूज़ मिले हैं ना, जिन जिन लोगों ने खाए हैं, उसके बाद तो मुझे ये श्योर हो गया कि मैंने इस रेसिपी को बहुत ही परफेक्टली और बहुत ही मतलब अच्छे तरीके से मैंने इसे क्रैक किया है इंडियन फॉर्म में। आपको कैसा लगा है आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएंगे। वीडियो अच्छी लगी है देन प्लीज़ वीडियो को एक लाइक तो ज़रूर कर देंगे और शेयर कर लेंगे अगर आपको लगे कि किसी के साथ शेयर करना चाहिए, और सब्सक्राइब कर लेंगे चैनल को कोई नहीं देख रहे तो, और बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर लेंगे। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़ and thank you for watching.